Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप यू कि आप सभी अच्छे होंगे। और कल की वीडियो में मैंने आप लोगों को चैप्टर टू के डिक्टेशन वर्ड्स करवाए थे और आज हम करेंगे चैप्टर टू के word meanings. Okay, chapter two three little pigs. Okay, तो हम क्या करेंगे, इसके वर्ड मीनिंग करेंगे। मैंने क्या करवाया बच्चों के अकॉर्डिंग, मैंने हिंदी में करवाए हैं कि बच्चों को एटलीस्ट उनको हिंदी मीनिंग पता होना चाहिए, ठीक है। तो आप चाहे तो उसको इंग्लिश में भी करवा सकते हैं, लेकिन मैंने क्या करवाया, उनके मीनिंग हिंदी में करवाए, ठीक है। वर्ड मीनिंग फर्स्ट है L I double T L E little, little मतलब क्या होता है? छोटा। सेकंड है P I G pig, pig मतलब क्या होता है? सुअर। थर्ड है S T R A W straw, straw मतलब क्या होता है? पुआल। And fourth is B R I C K S bricks, bricks मतलब क्या होता है? ईंट। फिफ्थ है B I G big, big मतलब क्या होता है? बड़ा। And six is H O U S E house, house मतलब क्या होता है? घर। सेवन है S T R O N G strong, strong मतलब क्या होता है? मजबूत। एट है W O L F wolf, wolf मतलब क्या होता है? भेड़िया। तो आपको इनको क्या करना है, अपनी इंग्लिश फर्स्ट की नोटबुक में इनको नोट डाउन भी करना है और इनको अच्छे से लर्न भी करना है। ओके, नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर करवाऊंगी। तब तक आप इनको नोट डाउन कीजिए, इनको लर्न कीजिए अच्छे से। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Stay home, stay safe. Thank you so much.